नमस्कार देवी सज्जनों, स्वागत करते हैं आप सभी का PointDeX Gaming चैनल पे एक और नए वीडियो के साथ।
Some of us across the line to make sure Bell's still there.
तो आज की वीडियो कुछ स्पेशल होने वाली है। आज की वीडियो में हम अपने मोबाइल फ़ोन पे खेलेंगे ट्रिपल ए टाइटल्स, कुछ एक दो ट्रिपल ए टाइटल्स जो कि बहुत डिमांडिंग है।
No one's gonna brand us heroes They don't know us. As for me, I've been chasing this ghost for 13
तो क्लाउड गेमिंग का कंसेप्ट तो सबको पता ही होगा कि हम अपनी फ़िज़िकल मशीन पे कोई गेम ना खेलते हुए भी उसको हम अपनी फ़िज़िकल मशीन पे खेल पाएँ, समझ ही रहे होगे। तो आज हम बात करने वाले हैं Nvidia GeForce Now के बारे में।
That ends now.
ये cloud gaming service है जो कि Nvidia ने लॉन्च करी है। फ़िलहाल के लिए ये इंडिया में अवेलेबल नहीं है, फिर भी हम कोशिश करेंगे कि भैया कैसे इसको यूज़ कर पाएँ सही तरीके से बिना किसी दिक्कत के साथ। तो भैया सबसे पहले चलते हैं अपनी GeForce की वेबसाइट पे। वेबसाइट पे जाने के लिए अपने को कुछ नहीं करना है, सीधा सीधा गूगल बाबा के पास जाना है और वहाँ पे GeForce Now search करना है। पहली लिंक जो भी आती है उस पर टपाटप मार दो और फिर वहाँ जाने के बाद एक प्यारा सा ये जो कुछ दिख रहा है ना, ग्रीन ब्लैक ग्रीन ब्लैक, इसको छोड़ दो, कुछ नहीं देखना हमें इसमें।
You got any
<laughs> चुपचाप जाओ, प्रोफाइल एक क्रिएट करो, आईडी पासवर्ड याद रखना भाई, भूलना नहीं बिल्कुल भी।
Cover so Try everything. Normal forms of interrogation weren't working.
फ़ोन पे आने के बाद अपना सीधा सीधा हम जाएंगे लिंक पे जो मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है।
Painful process.
उस लिंक पे जाने के बाद वहाँ पे GeForce Now का APK है वो डाउनलोड करना है।
Control program success, but
डाउनलोड करने के बाद या पहले जब भी आपका मन हो, साइफन या फिर कोई भी एक फ्री VPN उठा लेना, उसको
You want me to tell
Come on, Fraser.
स्टार्ट कर देना और नोट रखना कि भैया हमें जो रीजन सेलेक्ट करना है वो यूएसए ही हो, तो यूएसए सेलेक्ट करके साइफन चलाओ।
We have a job. You had to
It appears the subject
उसके बाद आ जाओ वापस अपने ऐप पे, ऐप को करो install, Next next next, जो कुछ भी है चीज़, सारी चीज़ें ये करते रहो करते रहो करते रहो आगे।
We've got a job to do. We've known each other for years. Fought together. Been through that hell of Vietnam.
अब नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आ जाओगे लॉगिन पेज पे, स्पेशल ऑफर वाला जो पेज है, यहाँ पे हमें लॉगिन करना है अपनी उसी आईडी पासवर्ड से जिसकी प्रोफाइल अभी हमने वेबसाइट पे बनाई थी।
Give the subject.
Bell.
अभी थोड़ा टाइम लग रहा है खुलने में। ये ज्वाइन टुडे का आ गया है। इस पर जो Nvidia का जो लोगो है इस पर आपको टैप करना है।
He's coming too.
टैप करने के बाद वही अपना वापस वही पेज लाइक इसमें खुल गया है अपने मोबाइल में।
Bell, no more fucking around. What did Perseus say?
अब यहाँ पे आ जाएगा सिलेक्ट करने के लिए हमारा प्लान, तो हमें फ्री वाला लेना है, पाउंडोस नहीं लेना है।
Where is he? You're disobeying.
फ्री वाला हमें मिल जाएगा अभी एक घंटे के लिए, वो चूज़ करके हमें लॉगिन कर देना है।
I'll explain everything later. We need to help each other.
लॉगिन करने के बाद ऑटोमेटिकली हमारा जो भी प्रोफाइल थी वो यहाँ से लिंक हो जाएगी।
We gave you a second chance when you were shit out of luck. Now, we just want some assistance in return.
Bell, you are one of them. We think Perseus cut you out of the picture in Turkey. Adler found you still alive.
थोड़ा समय लग रहा है लॉगिन होने में, तो हम इंतज़ार करेंगे। और यहाँ पे हमारा वो यूज़र नेम ऑटोमेटिकली आ गया है। यहाँ पे वो हमें चूज़ कर लेना है कंटिन्यू करने के लिए आगे के लिए।
Instruction is stopping in Dugo. This you know.
Here's what you don't know.
अब यहाँ पे दो ऑप्शंस आएंगे सिक्योरिटी चेक के लिए, क्योंकि टू फैक्टर करना ही पड़ेगा अपने को।
None of these hired guns are
तो पहली चीज़ हमें ऑथेंटिकेटर ऐप के थ्रू कर सकते हो या फिर ईमेल ऑथेंटिकेटर कर सकते हो।
The boys will move the weapons in Berlin.
मैं चूज़ कर रहा हूँ ऑथेंटिकेटर ऐप और उस पर टैप करेंगे। फिर गूगल, ये सिंपल क्या है, गूगल ऑथेंटिकेटर है, वहाँ पे आप यहाँ से स्कैन वगैरह करके चुपचाप उसको
From there, flights.
They have other plans for you.
डाल सकते हो यहाँ से अपने GeForce के क्रेडेंशियल्स वगैरह।
I don't want
तो वो अपने अकॉर्डिंग कर लेना यार, समझदार हो तुम लोग। तो हमने अपना ऑथेंटिकेटर ऐप इसमें लॉगिन कर लिया है। तो अगला प्रोसेस क्या होता है कि अब ऑटोमेटिकली आपको क्या करेगा, स्टीम आईडी को लिंक करने के लिए बोलेगा।
We found you after everything went down.
वो अपने अकॉर्डिंग अपनी यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना। I agree करते ही नेक्स्ट स्टेप आपको क्या, अपनी लाइब्रेरी शो होगी। माई लाइब्रेरी में आपके जितने भी गेम्स होंगे वो यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाएंगे।
The CIA invented you.
जैसे मैंने, मैं भी सिलेक्ट कर रहा हूँ हिटमैन 2, उसको चुपचाप आपको प्ले बटन पे क्लिक कर देना है।
They needed to give you a new identity to replace the old.
और बाय चांस ये अगर ऑप्शन आपको ये एरर कोड आता है तो आपको क्या करना है, फिर से साइफन खोलना है, उसको स्टार्ट करना है।
It was Park's idea to MI6. That bond, even your accent.
मेरा ऑफ हो गया था।
And flash language and cryptography skills as an added bonus.
स्टार्ट करने के बाद इसको प्ले करना है और फिर वेट करना है कि कब ये कनेक्ट हो जाता है। कनेक्ट होते ही
Challenge was your memory.
आपको वापस अपनी गेम स्क्रीन पे आना है।
You were put on the CIA's torture program. They gave you new memories, things constructed by Fucked up.
मैसेज पॉपअप होता है कि एस्टिमेट टाइम कितना है, लोडिंग टाइम।
But they needed you to believe
तो कुछ नहीं करना अपने को, बस वेट करना है। बाय चांस अगर वेटिंग टाइम ज़्यादा हो जाता है तो एक चीज़ हम कर सकते हैं कि जब गेम रन हो रहा है उस टाइम पे हम वापस अपने वीपीएन पे आके वीपीएन को स्टॉप कर सकते हैं ताकि जो लोडिंग टाइम है वो जल्दी लोड हो जाए।
Got yourself lucky.
और उसके बाद आपको वीपीएन नहीं रन करना है।
Memories
स्टार्टिंग से लेके इस प्रोसेस तक ही हमें वीपीएन ऑन करना है।
I've been living with them for over a decade.
और भैया लो जी, गेम आपका आ चुका है।
Interrogation didn't work well, but thanks to MK Ultra's research, we have access.
यहाँ पे चुपचाप अपने को प्ले बटन पे क्लिक करना है और आराम से अपने फ़ोन में गेम के मज़े लेने हैं।
But we someone else. We could lead you to a place where you everything.
एक बात और, अगर पॉसिबल हो तो गेम पैड ज़रूर कनेक्ट कर लें, क्योंकि गेम्स मोबाइल से नहीं खेले जाएंगे बिल्कुल भी।
Enough to get us where we are today, but we're not finished. We have a job to do.
मतलब रन करेंगे बट बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा खेलने में। तो बेटर है कि गेम पैड या फिर कोई ब्लूटूथ माउस कीबोर्ड फ़ोन से ऑलरेडी पेयर कर लेना और फिर कनेक्ट करके गेम लोड होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगी।
Got a job to do. Got a job. The trigger phrase kept you in line, but didn't get us everything we needed. Your innermost always locked behind a door.
यहाँ पे हमारा हिटमैन एजेंट 47 बाई आ चुका है अपनी सस्ती जेट्स की लेके।
Bell, I realize you probably hate us.
तो गेम प्ले नहीं होने वाला है ये, मैं बस हल्के फुल्के मूव्स इधर उधर मूवमेंट करके दिखा सक दिखा देता हूँ।
What we've done to you. I just need you to fully understand the stakes here.
बाकी का आप अपने अकॉर्डिंगली सेटल कर लेना।
What you do right now is not about me, it's not about you, it's about millions of other people.
तो यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर पे देखा होगा दो ऑप्शन आ रहे थे, एक कीबोर्ड का और एक जॉय स्टिक का।
It's about stopping some
तो कीबोर्ड के थ्रू अगर करना है तो डब्ल्यू एस डी और अपना नॉर्मल कीबोर्ड का है, ये टच स्क्रीन पे ही हो रहा है।
just to himself.
सेकेंड चीज़, अगर गेम पैड के थ्रू करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मुझे बहुत दिक्कत आई थी उस चलाने में। दूसरी चीज़ ये कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से हमें लेटेंसी बहुत ज़्यादा मिलेगी गेम में, मतलब तीन चार सेकंड का लेटेंसी मिलेगी ही मिलेगी वीपीएन की वजह से।
This is your chance to find
जब इंडिया में अवेलेबल हो जाएगा तो शायद उसके बाद लेटेंसी ना मिले इतनी। तो बस वही अभी तक की दिक्कत लगी मुझे।
Where is Perseus?
बाकी गेम प्ले काफ़ी स्मूथ था, कोई दिक्कत ऐसी आई नहीं मुझे।
Solovetsky.
तो इसके बाद हम एक और गेम पे स्विच करते हैं, रेनबो सिक्स, और उसका भी सेम प्रोसेस करके दिखाते हैं कि वो कैसा लग रहा है।
Six. Get Washington on the line. Everyone else gear up. We're leaving now. You made the right choice.
तो आई रिकमेंड कि भैया सिर्फ कीबोर्ड और जॉयस्टिक से ही खेलो, किसी और तरीके से ना खेलो।
Still was.
तो अब अपनी अगली गेम की तरफ आते हैं जो है रेनबो सी सिक्स सीज। इसको भी सेम प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं जैसे हमने पहला करा था। लाइब्रेरी में जाके अपने गेम को चूज़ करना है, प्ले पे क्लिक कर रहे हैं और वेट करना है कनेक्टिंग का। यहाँ अगर ज़्यादा टाइम लगता है तो वापस अपने वीपीएन के पास जाना है, उसको बोलना है भाई थोड़ा बंद हो जाओ, और फिर ये लोड हो जाएगी गेम, और फिर वीपीएन बंद ही रखना है।
Perseus. CIA's analysts consider him to be largest threat to the free world.
Task. Protect
गेम लोड होने के बाद भैया अपना सेटिंग्स वेटिंग्स जो जैसा करना है करते रहो, अपना एक गेम उठाओ, मैच मेकिंग चालू करो, और
Great The United States and its allies slowly consume that which is dear to us.
We are hours away from Perseus detonating nuclear bombs in every major European city.
ध्यान रहे भाई, ध्यान रहे ऐसे गेम्स शूटिंग वूटिंग के और जो टीम झाम वाले गेम है उनको कीपैड कनेक्ट करके ही खेलना है, माउस कीबोर्ड होना चाहिए या फिर तुम्हारा गेम पैड ज़रूरी है।
We'll do whatever it takes. Some of us have crossed the line.
अब यहाँ पे फटाफट मैच मेकिंग करते हैं और छोटा सा पाँच सात सेकंड का एक गेम प्ले देख लेते हैं, क्योंकि मेरे बस की नहीं है ये खेलना इस पर फ़ोन पे।
The line's warning. No one's gonna brand us heroes.
भाई जैसा कि बताया था कि लेटेंसी अपरम्पार है इसकी, कोई लिमिट नहीं है लेटेंसी की। तो यहाँ पे अब सही में एक्सपीरियंस करोगे सब कि भैया मैं लेफ़्ट मूव कर रहा हूँ तो वो पूरा चक्कर लगा के लेफ़्ट आ रहा है।
I've been chasing this ghost for
<laughs> ये चीज़ इसकी मैं बात कर रहा था कि लेटेंसी बहुत ज़्यादा है जस्ट बिकॉज हम वीपीएन यूज़ कर रहे हैं। रियल टाइम में जब ये इंडिया में लॉन्च हो जाएगा तो मुझे नहीं लगता इतनी लेटेंसी मिलेगी। तो तब तक के लिए तो भैया ऐसे ही है, किसी को खेलना है तो इतनी लेटेंसी झेलनी पड़ेगी। और सजेशन तो मैं यही दूंगा कि भाई एफ पी एस मत खेलना अगर ऐसा खेलना भी हो तो। स्टोरी वगैरह कोई गेम देख खेल सकते हो, ट्राई कर सकते हो, अच्छी चीज़ है। बाकी फ्री है एक घंटे सबके लिए जो भी लॉगिन करेगा, बट उसके बाद फिर मेंबरशिप है।
That baby hits, we'll have 12 minutes max before the radio towers come back online.
तो अभी तो कुछ मत करो, यूएसडी में पे करने से कोई मतलब नहीं है, वेट करो इंडिया में लॉन्च होगा।
Clean shot.
लीक्स के अकॉर्डिंग पाँच सौ रुपये पर मंथ शायद लॉन्च होना चाहिए ये। चैनल पे अपना प्यार दिखाओ भाई लोग, जो वीडियोज़ आ रही हैं उनको देखो। कोल्ड वॉर की बहुत बढ़िया सीरीज़ निकाली है, वो भी देखो, और गेम्स आते रहेंगे। सपोर्ट करो, शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।